चलिए तो आप सभी प्यारे बच्चों का फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने इस परिवार Sainik School Guru में। जो बच्चे चैनल पर नए हैं, मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ठीक है, चलिए तो Sainik school entrance exam online जो बैच है मेरे भाई, ये उनतीस सौ पचास रुपये फीस है। ये आपको एग्जाम तक के लिए तैयारी कराई जाएगी, यानी इसका एग्जाम जो होगा बाईस वाला, वो जनवरी या फरवरी में होने की संभावना है। तो अभी से आप इस पे जुड़ जाइए। इस कोर्स की फीस उनतीस सौ पचास रुपए है, ठीक है। तो प्ले स्टोर से Sainik school Guru app install कर लेंगे और ऊपर आपको 2022 के लिए बैच दिख जाएगा, इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्वेश्चन देख मेरे भाई, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये आ गया, कह रहा है कि इसमें से सबसे छोटा फ्रैक्शन कौन सा है। यहाँ पे आपके चार भिन्न दिए हुए हैं, चार फ्रैक्शन दिया हुआ है मेरे भाई, four upon five, five upon three, five upon six and five upon two, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चेक करना है कि सबसे छोटा भिन्न कौन सा है, तो सारे भिन्न को आपको सबसे पहले लिखना पड़ेगा। यहाँ पे आप लिखेंगे four upon five, five upon three, ठीक है, फाइव अपॉन सिक्स और फाइव अपॉन टू। इन सारे डिनोमिनेटर का एलसीएम निकालते हैं, सारे बच्चे जानते होंगे, सबका डिनोमिनेटर का क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम पांच तीन छह दो, दो का कितना आ रहा है एलसीएम, एलसीएम आ रहा है आपका थर्टी, एलसीएम कितना आ रहा है तीस, एलसीएम आ गया तीस। अब देखो इस तीस में पांच से भागा करेंगे तो छह आएगा और छह में चार से गुणा करोगे तो ये ट्वेंटी फोर आ गया। क्या आ गया, ट्वेंटी फोर। इसी तरह तीन से जब भागा करोगे तीस में तो दस आएगा, दस में पांच से गुणा करोगे तो ये पचास आ गया, फिफ्टी आ गया, ठीक है। इसी तरह जब छह में तीस से आप भागा देंगे, ठीक है, तीस में छह से भागा दोगे तो ये आपका पांच आएगा और पांच में पांच से मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पच्चीस। अब देख मेरे भाई, दो में जब दो से भागा दोगे तीस में तो फिफ्टीन और फिफ्टीन में फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, सेवेंटी फाइव। तो यहाँ पे आपके चार नंबर थे, तो ये आ गया ट्वेंटी फोर, फिफ्टी, ट्वेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव। यहां से डिसाइड हो जाएगा कि कौन सा वैल्यू सबसे छोटी है, यानी उसका फ्रैक्शन सबसे छोटा होगा, जो सबसे बड़ी संख्या होगी उसका फ्रैक्शन सबसे बड़ा होगा। तो यहाँ पे देख मेरे भाई, ये चौबीस है, ये पचास है, पच्चीस है और ये पचहत्तर है। तो सबसे छोटा आपसे पूछा है तो ये सबसे छोटा हो गया चार बटे में पांच। यहाँ पे ट्वेंटी फोर सबसे छोटा है तो चार बटे में पांच जो है ये सबसे छोटा हो गया, यानी ये पहले नंबर पे आएगा। अब आपसे पूछ देता कि इससे बड़ी संख्या कौन सी होगी, तो 24 से ऊपर देखो यहाँ पे 25 है, 25 का वैल्यू क्या है, पांच बटे में छह, यानी ये दूसरे नंबर पे आता। कितने पे आता बोलो, दूसरे नंबर पे आता। इससे बड़ी संख्या कौन सी है, ये 50 वाली इससे बड़ी है, यानी पांच बटे तीन इससे बड़ी है। ये कितने नंबर पे आएगा बोलो, ये तीसरे नंबर पे आएगा। कितने नंबर पे आएगा, तीसरे नंबर पे आएगा। और जो बच गया 75, ये चौथे नंबर पे जाएगा, पांच अपान पांच बटे में दो, यानी ये चौथे नंबर पे सबसे बड़ा नंबर। तो आपसे पूछा है कि which of the following is the smallest fraction, सबसे छोटा फ्रैक्शन कौन सा है, तो पांच बटे चार, option A is the right answer. Next question की तरफ बढ़ मेरे भाई, यहाँ पे कह रहा है whole number are close under which operations.
ठीक है, होल नंबर क्या होता है? जो जीरो से स्टार्ट होता है। कहां से स्टार्ट होता है? जीरो, जीरो से, पूर्ण संख्या बोलते हैं। देखिए तो कह रहा है कि किस संक्रिया के अंतर पूर्णांक जो होते हैं वो संवृत यानी बंद होते हैं। ठीक है, whole number are close under which operations. तो मेरे भाई जब भी आप होल नंबर को बंद करना चाहते हैं तो दो केस में बंद होगा, या तो आप जोड़ करेंगे तो बंद होगा, या तो आप गुणा करेंगे तो बंद होगा। दो केस ऐसे होते हैं जोड़ और गुणा के जिसमें ये आपके क्या होते हैं, ऑपरेशन क्लोज होते हैं। भाग और माइनस इसमें क्लोज नहीं होता। मेरे कहने का मतलब ये है मेरे भाई कि यहाँ पे होल नंबर आप ले लो, जैसे होल नंबर कोई भी होल नंबर ले लो, ठीक है, और इसमें एक कोई दूसरा होल नंबर को आप जोड़ेंगे तो आपको होल नंबर मिलेगा। कोई भी होल नंबर ले लो और उसमें एक दूसरा होल नंबर जब जोड़ोगे तो उसमें आपको क्या मिलेगा, होल नंबर मिलेगा। बात समझ रहे हैं आप? उसी तरह कोई भी आप होल नंबर ले लीजिए, कोई भी होल नंबर ले लो और इसमें किसी भी होल नंबर से गुणा करो तो आपको होल नंबर ही मिलेगा। तो ये दो केस हो गए, जोड़ के और गुणा के, इसमें संक्रियाएं बंद हो जाती हैं यानी होल नंबर मिलता है। अब देख मेरे भाई, किसी भी होल नंबर को किसी भी होल नंबर से माइनस करोगे तो ये फिक्स नहीं है कि होल नंबर मिलेगा। ठीक है, जैसे मान लो कि हमने यहाँ पे पांच में से पांच एक होल नंबर है कि नहीं है, है ना, इसमें से अगर मान लो कि हमने दस माइनस कर दिया, क्या माइनस कर दिया, दस, तो दस भी एक होल नंबर है। तो बड़ी संख्या में से छोटी संख्या, बड़ी संख्या, छोटी संख्या में से बड़ी संख्या जब माइनस करोगे तो ये आंसर माइनस फाइव आएगा, और माइनस फाइव एक होल नंबर नहीं है क्योंकि ये जीरो से कम है, जीरो से स्टार्ट होता है। होल नंबर कहां से स्टार्ट होता है, जीरो से। तो याद रखना कि ये माइनस वाले केस में, किस वाले केस में, माइनस वाले केस में ये फिक्स नहीं है कि होल नंबर आएगा। ठीक है, माइनस वाले केस में कभी-कभी आ भी जाता है, जैसे बड़ी संख्या में से छोटी संख्या माइनस करोगे तो फाइव आ जाएगा। जैसे दस में से यहाँ पे दो माइनस किए तो आठ आ गया, दस भी होल नंबर था, दो भी होल नंबर था, आठ भी होल नंबर है। लेकिन अगर छोटी संख्या में से जहां आपने माइनस किया बड़ी संख्या को, ये भी होल नंबर, ये भी होल नंबर, तो यहाँ पे माइनस टू आएगा, ये होल नंबर नहीं है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो इसी तरह भाग के साथ भी होता है। भाग के साथ देखो 25 एक होल नंबर है, बोलो है कि नहीं है? इसमें पांच से भागा दोगे, पांच भी होल नंबर है कि नहीं है? तो पांच आएगा तो पांच भी होल नंबर है कि नहीं है? लेकिन जैसे ही आप पांच में सात से भागा दोगे, पांच होल नंबर है कि नहीं है? सात होल नंबर है कि नहीं है? इसका भाग दोगे तो इसका आंसर आएगा पांच बटे में सात, जो कि होल नंबर नहीं है, होल नंबर नहीं है। तो यहां पे ध्यान से आप समझिएगा कि भागा और माइनस, ये दो केस ऐसे हैं जहां पे संवृत जो होती है वो बंद नहीं होती है। जो ये आपका संक्रियाएं हैं, जो ऑपरेशंस है वो बंद नहीं होता। कब बंद होगा बताओ? जोड़ में और गुणा में, मल्टीप्लीकेशन में और एडिशन में। तो यहाँ पे कह रहा है कि बंद होती है किसमें, तो ये multiplication, option C, option C इसका सही आंसर होगा। घट, घटाना यानी सब्ट्रैक्शन, इसमें क्या होगा कि बंद नहीं होती है, भाग में बंद नहीं होती है, इनमें से सभी होगा ही नहीं। तो इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा। कौन सा होगा? Option C.
चलिए, तो जिन बच्चों को Sainik School या Military School के लिए मैथ की प्रैक्टिस वर्कबुक चाहिए, इस किताब में मेरे भाई आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चंस दिए गए हैं और मैथ के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो जिन बच्चों को प्रैक्टिस के लिए किताब चाहिए वो आप परचेज कर सकते हैं। इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है, फ्लिपकार्ट के थ्रू आप इसको अपने घर पे मंगा के और प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देख मेरे भाई, ये कह रहा है कि दो क्रमागत पूर्णांकों के बीच ये पांच बटे सात, फाइव अपॉन सेवन स्थित है, किन दो संख्याओं के बीच में, ठीक है। The two consecutive integers, integers का मतलब होता है पूर्णांक, इंटीजर्स का मतलब क्या होता है, पूर्णांक, between which the fraction five upon seven lie. तो पांच बटे सात जो है किन दो संख्याओं के बीच में आता है, पांच बटे सात किन दो संख्याओं के बीच में आता है। जैसे मान लो कि हमने एक नंबर ले लिया 3.5, ध्यान से समझना, 3.5, तो ये तीन से ज्यादा है, साढ़े तीन है, कितना है, साढ़े तीन, तो ये किन दो इंटीजर्स के बीच में है, तो ये तीन और इसका अगला नंबर चार, यानी तीन और चार के बीच में कहीं आता है, ये बीच में कहीं तीन और चार के बीच में ये आता है। कौन आता है, तीन दशमलव पांच, थ्री पॉइंट फाइव। उसी तरह आपसे कह रहा है कि पांच बटे सात, पांच बटे सात किन दो संख्याओं के बीच में आता है, किन दो इंटीजर्स के बीच में आता है। तो इसको सबसे पहले आपको डेसिमल में बदलना पड़ेगा, पांच में सात से भाग देना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले आपको डेसिमल लगाना पड़ेगा, जीरो उतारोगे सात बार जाएगा, उनचास आएगा, कितना आएगा, उनचास। यहाँ पे रिमाइंडर एक आ गया, कितना आ गया, रिमाइंडर एक, ठीक है। फिर यहाँ पे आप जीरो लगाओगे, फिर एक बार जाएगा, ठीक है। तो खैर आगे हमको काम नहीं है, 0.71 बस इतना समझो, 0.71, ये जो 0.71 है, 0.71 आगे भी कुछ आएगा, तो ये 0.71 जो है ये जीरो से बड़ा है और एक से क्या है, छोटा है, एक से क्या है, छोटा। तो ये दो इंटीजर्स जीरो और एक के बीच में आता है, जीरो और एक के बीच में आएगा, किसके बीच में आएगा, जीरो और वन के बीच में। तो मेरे भाई ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अब बताओ फाइव अपॉन सेवन, यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर बड़ा है तो इसका मान जो है ये एक से छोटा ही आएगा ना, और जीरो से बड़ा आएगा, तो जीरो और एक के बीच में आएगा, किसके बीच में आएगा, जीरो और एक के बीच में ये संख्या आएगी पांच बटे में सात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है कि बिंदु O U S V R X T P Q Y जो है वो दिया गया है नंबर लाइन पे। आपसे पूछ रहा है कि भाई ओ पी के द्वारा निरूपित भिन्न क्या होगा, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, यहाँ पे यहां से ये ओ है और ये पी है, तो सबसे पहले हम पूरा काउंट करेंगे कि इसमें कितने स्टेप दिए गए हैं। देखिए यहां से ओ यू यानी यू तक जाओगे तो पहला पहला स्टॉपेज आ गया, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, यानी टोटल इसमें दस खाने हैं। कितने खाने हैं? दस। अब कह रहा है कि ओ से पी तक सिर्फ आपको डिसाइड करना है, ओ से लेके और पी तक। तो यहां से देखो ओ से पी कितना हो गया, ओ से पी जब आप काउंट करोगे तो यहां से देखो ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथा हो गया, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां। तो पूरा ओपी जो है, ओपी जो है वो पूरे लाइन का यानी ओ वाई का कौन सा भाग है, कौन सा फ्रैक्शन है, तो ओपी जो है ये आठ आ रहा है और पूरी जो लाइन है वो दस है। तो आठ बटे में दस, एट डिवाइडेड बाई टेन, इसको ऊपर नीचे जब आप दो से कटाएंगे तो ये मेरे भाई आंसर आएगा चार बटे में पांच, ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि ऐसी सबसे छोटी संख्या ज्ञात करो जो नौ, बारह, पंद्रह से विभाज्य हो जाए, भाज्य हो जाए। Find the smallest number that is divisible by each nine, twelve and fifteen. तो जब, जब भी आपसे छोटी से छोटी बोले तो छोटी से छोटी बोले तो क्या निकालते हैं? एलसीएम निकालते हैं। किसका एलसीएम निकालोगे बोलो? यहाँ पे नौ, बारह, पंद्रह का क्या निकालेंगे? एलसीएम निकालेंगे। तो नौ, बारह, पंद्रह का एलसीएम जब आप निकालेंगे, देखिए ध्यान से, तो यहां से दो से कटाओगे तो ये नहीं कटेगा, ये छह बार में कटता है, ये नहीं कटता है। फिर जब इसको दो से कटाओगे तो ये नहीं कटेगा, ये तीन बार में कटेगा, ये नहीं कटता है। फिर जब आप इसको तीन से कटाओगे तो ये तीन बार में कटता है, ये एक आ गया, ये पांच आ गया। तो इसका जब आप एलसीएम निकालेंगे, जब आप इसका एलसीएम निकालोगे तो एलसीएम जो आएगा वो आएगा two into two into three into three into five. बोलो आएगा कि नहीं आएगा? अब इस सभी संख्याओं को मल्टीप्लाई करो। देखो सबसे पहले पांच में दो से गुणा करो ताकि दस आ जाए। अब दस में दो से करोगे बीस आएगा, बीस आएगा कि नहीं आएगा? बीस में तीन से करोगे तो सिक्सटी आएगा और सिक्सटी में थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो इसका एलसीएम वन एटी आएगा। क्या आ जाएगा? वन एटी। यानी एक सौ अस्सी ऐसी संख्या है जो छोटी है और वो नौ से भी डिवाइड होगी, बारह से भी डिवाइड होगी, पंद्रह से भी डिवाइड होगी। नौ से कटेगी, बारह से कटेगी और पंद्रह से कटेगी। तो जब भी आपसे पूछे कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जो नौ, बारह, पंद्रह से विभाजित हो जाए, तो नौ, बारह, पंद्रह का क्या निकाल लेंगे? एलसीएम निकालेंगे। एक सौ अस्सी इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। X is to y equals to three is to five. देखो x is to y equals to three is to five, यानी x और y का जो संबंध है वो तीन अनुपात पांच का दिया हुआ है। तो आपसे कह रहा है कि three x plus four y, ठीक है, और अनुपात में दिया हुआ है eight x plus five y का मान ज्ञात करो। मेरे भाई कुछ नहीं करना, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। x और y का मान यहाँ पे रख देंगे। देखो x की जो वैल्यू है वो थ्री है और y का जो रेशियो है वो फाइव है। तो x की जगह थ्री रखो, y की जगह फाइव रखो। देखिए तो ये हो गया आपका, ध्यान से देखो थ्री इंटू एक्स दिया हुआ है, थ्री इंटू एक्स, तो x का मान कितना है थ्री, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा थ्री, x की जगह, x की जगह थ्री और y की जगह क्या लिखेंगे फाइव। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पे प्लस हो गया, फोर आ गया, अब इंटू वाई, इंटू वाई, तो y की जगह क्या लिखोगे फाइव, ये फोर वाई है ना, तो फोर इंटू वाई है, क्या है फोर इंटू वाई, तो फोर इंटू फाइव अपॉन देखिए ध्यान से, यहाँ पे एट इंटू एक्स, तो एक्स की जगह क्या लिखोगे? थ्री। यहाँ पे plus five into Y, Y की जगह क्या लिखेंगे? फाइव। वाई की जगह क्या लिखेंगे? फाइव। तो ये आपको सॉल्व करना है। ध्यान से देखिए, जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन और फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो ये आ गया आपका ट्वेंटी नाइन। कितना आ गया? ट्वेंटी नाइन अपॉन यहाँ पे एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, कितना आता है? ट्वेंटी फोर, और फाइव इंटू फाइव कितना आता है? ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव कितना आता है? फोर्टी नाइन। तो ये इसका आंसर आएगा twenty nine upon forty nine. क्या जाएगा? Twenty nine upon forty nine. इसको जब आप रेशियो में लिखेंगे तो ये आ जाएगा twenty nine ratio fifty nine, forty nine. कितना आ जाएगा? Twenty nine ratio forty nine. उम्मीद है आपको ये समझ में आता होगा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नोट करेंगे तो नोट कर लीजिए इसको, नोट कर लिए। चलिए देखिए, कह रहा है कि if ten man can do a piece of work in four days, दस आदमी किसी कार्य को चार दिन में करते हैं, दस आदमी किसी कार्य को चार दिन में करते हैं। How many man will required to get the same work done in five days, उसी कार्य को पांच दिन में करने के लिए कितने आदमी की आवश्यकता होगी। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। जब भी ऐसे क्वेश्चन आए आपको क्या लिखना है, एक तरफ लिखना आदमी और दूसरी तरफ लिखना दिन। देखो दस आदमी किसी काम को चार दिन में करते हैं, तो इसी काम को पांच दिन में करने के लिए, इसी काम को पांच दिन में करने के लिए कितने आदमी चाहिए? एक्स, आदमी के नीचे एक्स। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे गुणा होता है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा टेन इंटू फोर और नीचे फाइव से डिवाइड हो जाएगा। बोलो कितना आंसर आ रहा है? ये आ गया टू, और टू में फोर से गुणा करोगे एट, यानी आठ आदमी, आठ आदमी।
समझ रहे हैं आप? आठ आदमी, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी। यानी इस क्वेश्चन को आप समझेंगे तो चार दिन में पूरा करने के लिए दस आदमी थे, चार दिन का समय लगता था तो दस आदमी पूरा करते थे। अब कह रहा है कि चार दिन नहीं चाहिए, पांच दिन चाहिए, एक ज्यादा दिन ले लो। दिन बढ़ेगा तो आदमी क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, क्योंकि उतने ही आदमी रहेंगे तो फिर चार ही दिन लगेगा, तो आदमी उसमें से क्या करना पड़ेगा, निकालना। तो यहाँ पे दो आदमी को आपको निकालना पड़ेगा, आठ आदमी काम करेंगे तो वो कार्य पांच दिन में पूरा हो जाएगा। उम्मीद है ये बातें आप समझ पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये आ गया।